Hello everyone, this is Waheed from Tryteco. तो अपनी आज की इस क्लास में हम अपनी website का archive template सेट करेंगे। तो आर्काइव पहले मैं आपको दिखा देता हूँ अपनी website का फ़िलहाल किस तरह का है। हम चलते हैं पेजेस में। आर्काइव सिर्फ पोस्ट पेज को नहीं कहते, काफ़ी पेजेस ऐसे जिस पे भी पोस्ट शो हो उसको हम आर्काइव ही कहेंगे। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ ये पेज हो। जैसे इसको मैं दिखा देता हूँ, ये हमारा पोस्ट का पेज है, सैम्पल पेज, जो कि हमने पोस्ट पे सेट किया हुआ है अपनी सेटिंग में, रीडिंग में जाके। तो ये है हमारा वो पोस्ट वाला पेज जहाँ पे हमारी सारी पोस्ट हो रही हैं, ये देखें। और फिलहाल इनका जो डिज़ाइन है बहुत ही गंदा डिज़ाइन है, मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है। ठीक है, इसको हम डिज़ाइन करेंगे, लेकिन फ़िलहाल हम इस पेज को एडिट नहीं कर सकते। इसको हम ना तो एडिट विद Elementor कर सकते हैं, ना तो इसको हम ये एडिट पेज कर सकते हैं। अगर मैं करूँ तो क्या होगा, देखें इसके पे तो ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। ये देखें, अगर मैं इस पे ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये नीचे हेडर का ऑप्शन आ रहा है, फुटर का ऑप्शन आ रहा है, वही जो हमने बनाए थे, और साइट सेटिंग, theme builder, बाकी चीज़ें आ रही हैं, लेकिन इस पर मैं क्लिक नहीं कर सकता। और अगर मैं एडिट पेज पे क्लिक करूँ तो भी मैं इस पेज को एडिट नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि ये पोस्ट का पेज है। ये देखें, इधर वही जो पहले वाला चीज़ थी वही आ रही है, लेकिन जो हमने पोस्ट सेट की थी वो नहीं आ रही। देखें इधर भी लिखा आ रहा है you are currently editing the page that shows your latest post. इसका मतलब है कि आप वो वाला पेज एडिट करने की कोशिश कर रहे हैं जिस पे आपकी लेटेस्ट पोस्ट शो हो रही हैं, इसलिए वो आप नहीं कर सकते। ठीक है, तो अब करना क्या है, इसको एडिट करने के लिए आपको मैंने बताया था ये जो पेजेस होते हैं ये थीम के कंट्रोल में होते हैं। तो अभी तो हमारे पास Elementor Pro है और Elementor ने थीम के कंट्रोल्स अपने पास ले लिए हैं। तो अब हम इसको चेंज कर सकते हैं, कहाँ से? टेम्पलेट्स में, theme builder में। तो चलते हैं theme builder में। ये आ गया हमारा theme builder. तो देखिए इधर पहले वो वाली टेम्पलेट्स हो रही हैं जो हमने अपनी पिछली क्लासेस में बनाई थी। हमने हेडर की बनाई, फिर फुटर की बनाई, फिर एरर 404 बनाया, फिर उसके बाद सिंगल पोस्ट की टेम्पलेट बनाई। तो ये सारी टेम्पलेट्स इधर शो हो रही हैं जो हमने पहले बनाई थी। ठीक है, अभी हम बनाते हैं आर्काइव की टेम्पलेट। तो ये खड़ी है आर्काइव, इस पे आगे ये जो प्लस का आइकन है इस पे क्लिक करते हैं ताकि ये Elementor पैनल को ओपन करे। तो ये हमारा Elementor पैनल ओपन हो रहा है।
तो ये हो गया हमारा Elementor पैनल ओपन। इसको मैं करता हूँ इधर से क्लोज। यहाँ पे हम अपनी आर्काइव की टेम्पलेट्स बनाएंगे। तो देखें इधर भी कुछ ऑप्शंस आ रही हैं जो कि आर्काइव की हैं, ठीक है। For example archive title, archive post, author box. तो आर्काइव टाइटल, टाइटल की तो फिलहाल हमें ज़रूरत है नहीं, करना चाहें तो कर लें, मर्ज़ी है, जो चीज़ें मर्ज़ी यूज़ करें। ये तीन आपके पास विजेट्स हैं, तो मैं फ़िलहाल ये यूज़ कर रहा हूँ। इसको मैंने इधर आके ड्रॉप किया तो यहाँ पे ये खुद ही पोस्ट को पिक करेगा जो भी मेरी website में अवेलेबल होंगी। ये देखें इसने चार पोस्ट मेरी website में अवेलेबल हैं, तो इसने चारों को पिक कर लिया है। अभी इधर से मैं इसकी डिज़ाइनिंग कर सकता हूँ कि मैंने इसको किस तरह शो करवाना है, मैं इनको क्लासिक स्टाइल में शो करवाना है या कार्ड स्टाइल में, मतलब ये अपनी इसकी डिज़ाइनिंग है Elementor की। तो आपको अब तक ये तो पता चल गया होगा कि Elementor की जो सेटिंग्स हैं, Elementor के जो फीचर्स हैं, वो इतने ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं होते, ये जो इसके अंदर होते हैं, ठीक है। तो इनको बस पंगे लेके खुद ही पता समझ आ जाती है कि कैसे यूज़ करना है। तो ये आ गया फुल कंटेंट, तो इसमें ये इस तरह फुल कंटेंट पे आएंगे, मतलब कि अभी ये तीन तीन आ रहे हैं, तो अभी देखें ये इस तरह इस तरह शो, जिस तरह आपको मर्ज़ी शो करवाने हो। तो मुझे ये क्लासिक वाला ज़्यादा ठीक लगता है, तो मैं ये क्लासिक वाला ही रखूँगा। तो ये क्लासिक वाला ओपन हो गया। तो अभी इसमें आ रहा है कॉलम्स कितने रखने हैं आपने। अभी देखें तीन कॉलम्स हैं, मतलब कि पोस्ट के कॉलम्स, कि पोस्ट आपने कितनी रखनी है एक रो में। अभी देखें तीन तीन पोस्ट आ रही हैं, एक दो तीन। जब और ज़्यादा पोस्ट होंगी तब इधर भी तीन आएंगी, उसके नीचे भी तीन, उसके नीचे भी तीन, इस तरह तीन तीन करके पोस्ट आएंगी, क्योंकि इधर तीन सेट है। अगर मैं इधर तीन की जगह दो कर दूँ तो देखें अभी दो दो पोस्ट आ रही हैं, दो ऊपर फिर दो उसके नीचे, इसी तरह नीचे भी सारी पोस्ट इस तरह ही आएंगी, दो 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 करके, क्योंकि इधर दो सेट है। इस तरह इसको अगर मैं चार कर दूं तो चार की चार एक ही लाइन में आएंगी, इसके नीचे जब और आएंगी तो नीचे भी चार, उसके नीचे चार, उसके नीचे चार। तो ये सब मतलब कि इजी सी डिज़ाइनिंग है, कोई इतनी बड़ी चीज़ है नहीं इसमें, जैसे आप मर्ज़ी रखना चाहें। फिलहाल मैं इसको तीन पे रखता हूँ। और उसके अलावा नीचे आ रहा है इमेज पोजीशन, क्या इमेज आपने कहाँ पे रखनी है, इमेज आपने टॉप पे रखनी है, राइट पे रखनी है, लेफ्ट पे रखनी है। तो अगर हम इसको लेफ्ट पे कर दें तो देखें अभी जो इसका कंटेंट है वो राइट साइड पे हो जाएगा और जो इमेज है वो लेफ्ट साइड पे हो जाएगी। अभी ये अपडेट नहीं हुआ, इस पर थोड़ा सा इशू आ जाता है कभी कभी, लेकिन अपडेट हो जाना चाहिए इसको। राइट पे करते हैं, देखें अभी देखें जो इसका कंटेंट है वो आ गया राइट साइड पे और इमेज आ गई लेफ्ट साइड पे, क्योंकि इमेज को रखा हमने राइट पे और जो कंटेंट है वो लेफ्ट साइड पे। इसको मैं ऐसे तो ठीक से शो नहीं हो रहा, मैं इसको ऐसे करके दिखाता हूँ कि एक करके, अभी देखें जो इमेज है आपकी वो राइट पे है और जो कंटेंट है वो लेफ्ट साइड पे है। क्यों? क्योंकि हमने इसको रखा है इमेज पोजीशन राइट। तो इसको मैं दोबारा से इमेज को टॉप पे रखता हूँ और जो हमारा कॉलम्स हैं इसको मैं रखता हूँ तीन पे, ताकि इस तरह शो हो। इस तरह मुझे ठीक लग रहा है थोड़ा। आगे इसमें कुछ और सेटिंग्स हैं, थोड़ी छोटी मोटी, कोई इतनी बड़ी चीज़ तो है नहीं। हम इसमें जो बेसिक बेसिक सेटिंग है उसको चेंज करते हैं, जैसे कि ये देखिए नीचे कुछ मेटा डेटा आ रहा है। मेटा डेटा क्या होता है? ये उसकी इन्फॉर्मेशन जो होती है दिसंबर एट दो हज़ार बाईस जिसमें ये पब्लिश हुई। इसके अलावा इस पर कितने कमेंट्स आए हुए हैं, इसके ऊपर लिखा है नो कमेंट्स, कोई कमेंट नहीं किया हुआ किसी ने। और ये देखें इसमें हम कोई और मेटा डेटा एंटर करना चाहें तो हम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसकी जगह कोई आथर भी ऐड करना चाहूँ तो साथ में आथर भी लिखे आएंगे सबके साथ। आथर आएगा, फिर डेट आएगा, फिर कमेंट्स आएगा। ये देखें पहले आथर आ रहा है, फिर डेट आ रहा है, फिर कमेंट्स आ रहा है। तो इस तरह हम सारी सेटिंग वगैरह करके कोई चीज़ अगर चेंज करनी है या ख़त्म करनी है, फॉर एग्जांपल ये एक्सेप्ट आ रही है, इसको हम करते हैं एक्सेप्ट। इसको अगर आपने ख़त्म करना है तो इधर से इसको बंद कर दें तो ये बंद हो जाएगी, ये जो लिखी आ रही थी। थोड़ा टाइम लग रहा है इसको, देखें अब ख़त्म हो गई। अभी अभी वो एक्सेप्ट नहीं आ रही, डायरेक्ट रीड मोर का बटन आ रहा है। तो वो भी अगर आपने ख़त्म करना है रीड मोर का बटन तो वो भी इधर से ख़त्म हो सकता है, या फिर अगर आपने रीड मोर की जगह कुछ और लिखना है तो वो भी आप इधर से लिख सकते हैं। रीड मोर की जगह मैं अगर लर्न मोर करना चाहूँ तो वो भी मैं कर सकता हूँ। तो ये चीज़ आपको समझ आ जानी चाहिए अगर आपने हमारा इंटरमीडिएट का कोर्स किया है। अगर आपने वो कोर्स नहीं किया तो आप कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी होगा। तो वो कोर्स अगर आपने किया तो ये चीज़ आपके लिए हलवा होगी बेशक। आप ये इधर देख लेते हैं, इसका लेआउट में वही सेटिंग है जो हमने पहले भी की थी। इसके अलावा इमेज है, बाकी चीज़ें कुछ हैं, कलर्स वगैरह ये वो सारी चीज़ें आराम से आप चेंज कर लेंगे। तो टाइटल का कलर मैं रखता हूँ ये, ये नहीं, ये रखते हैं टाइटल का कलर। और उसके साथ जो मेटा डेटा है मेटा पे रखते हैं हम ये कलर। और जो हमारा रीड मोर का मतलब कि जो कि हमने रीड मोर की जगह लर्न मोर लिखा है उस पे करते हैं कलर हम ये वाला, ठीक है। तो ये हमने अपना थोड़ा सा मतलब कि इसको बना लिया। ये हमारा था आर्काइव का पेज, आर्काइव की टेम्पलेट, ठीक है। तो अगर हम इधर पब्लिश करें तो ये भी पूछेगा हमसे कंडीशन। जब भी हमने अपनी theme builder में कोई टेम्पलेट बनानी है तो हम कंडीशन लाजमी एंटर करनी है, कंडीशन लाजमी होती है। अगर हम इधर से सेव एंड क्लोज कर दें तो ये काम नहीं करेगा। फॉर एग्जांपल आपसे सेव एंड क्लोज हो गया तब क्या होगा, आपने कंडीशन ऐड नहीं की। तो अभी मैं दोबारा अपने डैशबोर्ड में जाता हूँ, ये आगे डैशबोर्ड, इसको मैं न्यू टैब में ओपन करता हूँ। और अब मैं अगर अपने पेज में जाऊँ तो मैं देखूँगा कि उसमें कोई ख़ास चेंजिंग नहीं हुई। ख़ास क्या आम चेंजिंग में नहीं हुई, कोई चेंजिंग आएगी ही नहीं उसमें। ये पेज था ना हमारा, इसको मैं दिखाता हूँ आपको व्यू पे क्लिक करके। देखें वैसे का वैसा है, कोई भी चेंज नहीं हुआ इसमें। क्यों क्यों नहीं चेंज हुआ? क्योंकि हमने कंडीशन ऐड नहीं की। तो अब अगर आपने ये सारा कुछ कर दिया, आप कंडीशन कहाँ से ऐड करेंगे? अब तो कंडीशन का फॉर एग्जांपल आप इसमें कुछ चेंजिंग करते हैं, ठीक है, अब इसको अगर आप अपडेट करते हैं तो फिर से ये कंडीशन पूछता है। इस तरह आपने कंडीशन इधर देनी है। कंडीशन पे आपने ये देखिए लिखा आ रहा है ऑल आर्काइव्स, मतलब जितनी भी आर्काइव्स हैं आपकी website पे सब पे यही अप्लाई हो जाए। तो अगर आप चाहते हैं कि ये सब पे अप्लाई ना हो, सिर्फ पोस्ट की आर्काइव पे अप्लाई हो, क्योंकि आपने ये सिर्फ पोस्ट के लिए बनाया है, तो आप इसमें इधर से कर लें पोस्ट आर्काइव, क्योंकि आर्काइव काफ़ी तरह की होती हैं। आर्काइव ज़रूरी नहीं कि सिर्फ पोस्ट की आर्काइव हों, आर्काइव्स जो होती हैं वो प्रॉपर्टीज़ की हो सकती हैं, प्रोडक्ट्स की हो सकती हैं। वो आपकी website पे डिपेंड करता है कि आप आपकी website पे कितनी तरह की आर्काइव्स हैं। तो वो मैं आपको बता रहा हूँ कि पोस्ट आर्काइव इधर सेट कर लें तो ये सिर्फ पोस्ट पे लगेगा, मतलब जहाँ जहाँ भी पोस्ट आएंगी वो इस डिज़ाइनिंग में शो होंगी। सेव एंड क्लोज करते हैं तो एक बार ये अपडेट हो जाए, हो गया। अभी मैं इधर आके मैं रिफ्रेश करता हूँ, वही पेज है सैम्पल पेज। तो अभी देखें जो हमने डिज़ाइन बनाया था बिल्कुल वैसा आ गया है, ठीक है। और इनमें से अब मैं किसी पोस्ट को ओपन करूँगा तो वो डिज़ाइन आएगा जो हमने पिछली क्लास में बनाया था सिंगल पोस्ट का। ये देखें वही डिज़ाइन है। तो इस तरह आपको समझ आ गई होगी कि इस तरह हम पूरी website को कंट्रोल करते हैं Elementor की हेल्प से। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, इससे नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।